नमस्कार आप देख रहे हैं पंचायती राज नियूज और मैं हूँ आपके साथ छवी तोंक खुर्ड में नगर पंचायत में मानवता की सारी हदे पार शहीद भगत सिंग चौराहा से लेकर गलेती की रोड पर नगर पंचायत के द्वारा एक बड़ा नाला आर सी सी कर बनाया गया है विगत पांच से छे वर्षों के बाद भी इस नाले पर चेंबरों के धक्कन नहीं लगे हैं कई बार रहवासियों के अबोद बच्चे इस खुले चेंबर में गिर गए हैं कल महाशिवरात्री पर उक्त खुले चेंबर में एक गाई गिर जाने के बाद भी 17 से 18 घंटे बीच जाने के बाद भी नगर पंचायत के कर्मचारी या सीमों ने कोई सुद नहीं ली परेशान होकर वार्ड के निवासियों के द्वारा मशक्कत कर रात 12 बजे के बाद चेंबर में फसी गाई को निकाला गया क्या नगर पंचायत कर्मियों की संबेदना बिलकुल मर गई है शासंग के उच्च अधिकारी क्या इस और संग्यान लेकर उचितकार रवाई कर नगर वासियों को इस नार्किय जीवन जीने से निजात दिलाएंगे पंचायती राज के लिए देवास से सुनील मालविय की रिपोर्ट जिसे कल वार्ड वासियों द्वारा निकाला गया नगर परिशत को इस बारे में बहुत बार अउगत कराया गया है पर कोई भी लापरवाई बरस रही है नगर परिशत और कभी भी जनानी होने की संभावना रहती है बहुत बार इसमें बच्चे भी गिरे हैं क्या परिशय नहीं है किस तरीके ते आपके तकलिवें दूर नहीं हो रही है पंद्रा दिन में साफ सपय करी अभी गाय गिर गई ती इसमें दो दिन से गाय पड़ी थी नाले में नगर पंचयात को नहीं बताया था गाय गिर गई है यहां किते दिन किते दिन पड़ी रही गाय अंदर दिन फिर किनने निकाला इसको कब निकाला राच में किती बजे ग्यारा बजे रात को निकाला और क्या पारेशय नहीं है सब्सक्राइब करें आपके यह बारा कंदी बारा हो रहा है यह कितने दालों यह नाले को बने को अब अभी तक इन्हों रखकन नहीं लगाए? लगाए, लगाए तर पहुट लगाए, देखने नहीं आते हैं कोई मेडम से पोल नहीं मेडम नहीं आती है क्यों हानों कि जबाव लेकर चली जा ट्रग गिरा तो पैसे लेने आ गए लग्याए हमारा मकान गिर गए